So hey guys, welcome to my new video. Arpit Ke Vlogs में स्वागत है एक और नए वीडियो के साथ। सो गाइस, जैसे कि देख रहे हैं आज है हमारे साथ होंडा के Shine 125 सीसी। तो इसी का आज मैं top 5 reasons to buy Honda Shine SP बताने वाला हूं कि आपको Honda Shine 125 क्यों लेना चाहिए, क्या रीज़न है। तो इसी का आज मैं टॉप 5 रीजंस आपको बताने वाला हूं। अगर आप चाहते हैं कि कोई मैं 125 सीसी में कंप्यूटर बाइक लूँ तो आप इसे प्रीफर कर सकते हैं। तो वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। और मेरे चैनल में अगर आप नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं इसके फर्स्ट रीज़न की। जो इसकी जो फर्स्ट रीज़न है वो है इसके डिज़ाइन और लुक्स। इसकी जो डिज़ाइन और लुक्स है पहले के मामले में ये काफ़ी बोल्ड कर दिया गया है और इसमें कुछ कुछ जो ऐसा है इसमें आपको टॉप मॉडल टाइप का देखने को मिल जाता है, जो कि सेलिब्रेशन एडिशन कहा जाता है। उसमें आपको पूरी स्टिकरिंग वगैरह चेंज देखने को मिलेगा। इसकी जो क्रोम फिनिश है उसमें आपको गोल्ड फिनिश का पूरा यूज किया गया है, जो कि दिखने में काफ़ी अच्छी लगती है। और देख जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इसकी जो बोल्ड लुक है वो काफ़ी एनहेंस करती है। पहले के मामले में ये बेटर अभी हो गई है। Honda Shine 125 के मामले में काफ़ी अच्छी लगती है। अब बात करते हैं इसके सेकेंड रीज़न की। तो इसकी जो सेकेंड रीज़न है वो है इसकी इंजन। इंजन जैसी आपको पता ही होगा कि होंडा के इंजन जो रहती है वो मोर रिलायबल रिफाइंड इंजन आपको देखने को मिलता है। इसमें आपको 124 सीसी का इंजन मिलता है, जो कि air cooled 4 stroke B S six engine के साथ ये आती है और 1 नंबर ऑफ सिलेंडर ये इसमें रहता है, जो कि मैक्सिमम पावर ये 10.74 पी एस ये प्रोड्यूस करती है। और वहीं पे मैं बात करूँ इसकी पावर की, तो power 11 newton metre at the rate 6000 R P M. Power और टॉर्क के मामले में इसमें काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि इंजन के मामले में मोर रिलायबल है, जैसे कि आपको पता ही होगा। और ये जो है हाईवे में एक नंबर ये चलती है पूरी रोड पकड़ कर। इसकी जो इंजन की रिलायबिलिटी आप जैसे कि कह सकते हो काफ़ी अच्छी है। अब बात करते हैं इसके थर्ड रीज़न की। तो इसकी जो थर्ड रीज़न है वो है इसकी सीट कंफर्टेबल। मैं इसकी सीट की बात करूं तो इसमें आपको पूरी लॉन्ग सीट देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी कंफर्टेबल सीट इसमें रहती है और चलाने में काफ़ी कंफर्टेबल भी रहती है, क्योंकि इसकी जो राइडिंग पोस्चर है वो काफ़ी अच्छी रहती है। तो आप कहीं पर भी इसे आराम से ले जा सकते हैं। और वहीं पर मैं इसकी सीट कंफर्टेबल की जो है इसकी सस्पेंशन, तो इसमें जो फ्रंट सस्पेंशन दिया गया है वो टेलीस्कोपिक दिया गया है और रियर सस्पेंशन जो है वो हाइड्रोलिक टाइप सस्पेंशन आपको देखने को मिल जाती है, जो कि कंफर्टेबल के मामले में, कंफर्ट के मामले में काफ़ी अच्छी बाइक है। अब बात करते हैं इसके फोर्थ रीज़न की। तो इसकी जो फोर्थ रीज़न है वो है इसकी build quality. इसकी जो build quality है वो काफ़ी अच्छी, जो प्लास्टिक फाइबर का यूज किया गया है वो अच्छी क्वालिटी का इस पर यूज किया गया है, जो कि क्वालिटी के मामले में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है, क्योंकि इसकी जो build quality है काफ़ी अच्छी खासी इसमें दिया गया है। बात करते हैं इसके माइलेज की, कितनी माइलेज ये देगी Honda Shine 125।
तो कंपनी क्लेम करता है साठ से पैंसठ किलोमीटर पर लीटर, बट एक्चुअल में उतना नहीं देती है, बट पचास से पचपन किलोमीटर का एवरेज आपको आराम से निकाल कर दे देती है। अगर आप साठ से सत्तर के एवरेज में चलते हैं तो माइलेज के मामले में अच्छी खासी आपको माइलेज निकाल कर दे देती है। और फीचर्स की मैं बात करूँ तो इसमें जो ब्रेकिंग सिस्टम दिया गया है वो सी बी एस यानी कि कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम आपको देखने को मिल जाता है। और ऐसा फीचर्स आपको देखने को इसमें नहीं मिलता है क्योंकि ये पूरी सिंपल बाइक है, कंप्यूटर बाइक है, पूरी सिंपल में आती है। फ्रंट प्रोफाइल की बात करें तो उसमें आपको हेलोजन हेडलाइट ही देखने को मिलेगा, टर्न इंडिकेटर भी हेलोजन में आती है। और इसकी मीटर कंसोल की मैं बात करूँ तो मीटर कंसोल जो है वो भी पूरी एनालॉग में आती है। इसमें आपको कोई भी डिजिटल मीटर देखने को नहीं मिलती है क्योंकि ये पूरी सिंपल में रहती है। और इसकी जो टेल लाइट है वो भी पूरी हेलोजन में ही आपको देखने को मिलता है। फीचर्स के मामले में उतनी कम है, बट इसकी जो build quality हो गया, इंजन का हो गया, माइलेज हो गया, वो अच्छी खासी दे देती है। अब बात करते हैं इसके फिफ्थ रीजन की। <clears throat> तो इसकी जो फिफ्थ रीजन है वो है इसकी रीसेल वैल्यू। इसकी जो मार्केट की जो रीसेल वैल्यू है वो काफ़ी अच्छी रहती है। जैसे कि आपको पता होगा होंडा के कोई भी बाइक आप अगर सेल करते हैं तो उसकी जो रीसेल वैल्यू रहती है वो काफ़ी अच्छी आपको मिल जाती है। अब बात करते हैं इसके सर्विस कॉस्ट की। तो अगर आप इसे सर्विस कराते हैं तो सर्विस कॉस्ट थाउजेंड के अप्रोक्स में आपका सर्विस कॉस्ट लग जाता है, उससे ज़्यादा आपका नहीं लगता है इस बाइक पे। और इजीली पार्ट्स अवेलेबल, ये इसकी जो पार्ट्स होती है बाइक के पार्ट्स वो कहीं भी इजीली अवेलेबल है। और इसकी जो कलर ऑप्शन की मैं बात करूँ कि टोटल इसमें कितने कलर ऑप्शन के साथ ये आती है, तो टोटल कलर ऑप्शन इसमें आपको सात कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जो कि वेरिएंट की मैं बात करूँ तो चार वेरिएंट के साथ ये आती है। पहला वेरिएंट जो है वो shine drum, celebration edition drum, shine disc और सेलिब्रेशन एडिशन डिस्क, चार वेरिएंट टोटल आपको देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं इसके ऑन रोड कीमत की। तो इस गाड़ी का जो ऑन रोड प्राइस है वो है छियानवे हज़ार तीन सौ बिरासी के अप्रोक्स ही आपको पड़ जाएगा ऑन रोड कीमत मैं आपको बता रहा हूँ। और इसकी जो टायर साइज है वो अस्सी सौ अठारह और रियर के भी अस्सी सौ अठारह दिया गया है, जो कि व्हील साइज चार सौ संतावन पॉइंट दो एम एम के साथ ये आती है। अगर आप प्लान कर रहे हैं कि मैं वन ट्वेंटी फाइव सी सी में एक सिंपल साधारण कंप्यूटर बाइक लूँ तो आप इसे प्रोसीड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें पूरी आपको सिंपल बाइक, पूरी सिंपल बाइक है। इसमें आपको माइलेज अच्छी खासी देखने को मिल जाएगा, लुक्स भी दिया गया है, कंफर्टेबल के भी मामले में काफ़ी अच्छी है। और इसकी मैं इंजन की बात करूँ वो भी पूरी मोर रिलायबल इंजन आपको देखने को मिल जाता है। सो गाइस ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you guys, bye.